Principles of Systematics module 214, class Pisces. Pisces को हम फिशेस भी कहते हैं। Class Pisces is found in fresh water, marine and brackish water. इनकी जो बॉडी है वो स्ट्रीमलाइन होती है और कुछ केसेस के अंदर इनकी जो बॉडी है वो स्पिंडल शेप या फिर एलोंगेटेड भी हो सकती है। उसके बाद अगर हम एक फ़िश की बॉडी की बात करें तो we can divide the body of a fish into three distinct parts, that is head, trunk and tail. यानी इसके तीन बॉडी के हिस्से हैं। एक जो पहला हिस्सा है उसको हेड कहते हैं, दूसरा हिस्सा उसका ट्रंक रीजन है और तीसरा हिस्सा उसका टेल है। अब ये जो टेल है इसको फिशेस स्विमिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। जो Class Pisces है ये एक बहुत बड़ी क्लास है। इसको फर्दर हम तीन सब क्लासेस के अंदर डिवाइड करते हैं। इसके अंदर साइक्लोस्टोम्स आते हैं, इसके अंदर कॉन्ड्रिक्थिस और इसी तरीके से इसके अंदर जो तीसरी क्लास है वो ऑस्टिक्थिस है। जो इसकी पहली क्लास है साइक्लोस्टोम्स, साइक्लोस्टोम्स को जालेस फिशेस भी कहा जाता है। ये जो जालेस फिशेस हैं इसकी एग्जांपल्स की अगर हम बात करें तो इसके अंदर लैम्प्रे, हैगफिश वगैरह शामिल हैं। इसी तरीके से जो ऑस्टिक्थिस हैं इनके अंदर जो एग्जाम्पल्स हैं उसके अंदर इलेक्ट्रिक रेज और शार्क वगैरह शामिल हैं। जबकि जो ऑस्टिक्थिस हैं ये ऐसी मछलियां हैं जिनके अंदर हड्डियां पाई जाती हैं और इनकी जो हड्डियां हैं वो सख्त हड्डियां होती हैं। इसके अंदर आम ट्राउट इसकी एग्जाम्पल है। अब जो एक फ़िश है इसके अंदर बहुत सारे ऐसे करेक्टर्स हैं जिसकी बेस के ऊपर ये पानी के अंदर आसानी से अपनी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। अगर हम इनके फिन्स की बात करें तो इनके अंदर दो किस्म के फिन्स हैं। एक इनके अंदर पेयर्ड फिन है और दूसरे इनके अंदर अनपेयर्ड फिन है। जैसे पेल्विक और पेक्टोरल फिन्स की अगर हम बात करें तो ये पेयर्ड फिन है। अगर इस स्लाइड में हम देखें तो यहाँ पे इसके अंदर ये मुख्तलिफ किस्म के फिन्स हैं। तो जो पेयर्ड फिन है इसमें ये जोड़े की शक्ल के अंदर होते हैं। जैसे अगर हम इसके कॉडल फिन की बात करें तो ये पेयर्ड नहीं है। इसी तरीके से इसके अंदर एडिपोस फिन है, इसी तरीके से एनल फिन है, उसके अलावा इसके अंदर पेल्विक और पेक्टोरल फिन है जो कि पेयर्ड फिन है। इन फिन की मदद से जो फिश है ये पानी के अंदर अपना बैलेंस मेंटेन रखती है। उसके बाद जो फिशेस हैं इसके अंदर एक ख़ास सिस्टम मौजूद होता है जिसको लेटरल लाइन सिस्टम कहते हैं। इस तस्वीर अगर हम देखें तो ये लेटरल लाइन सिस्टम है।
ये जो लेटरल लाइन सिस्टम है इससे ये क्या करते हैं, they use this lateral line system as a sensory organ to sense the disturbances in the nearby environment. इस सिस्टम के जरिए जो इनके इर्द गिर्द का माहौल है उसके अंदर अगर किसी भी किस्म की डिस्टर्बेंस है तो उसका आसानी से अंदाज़ा लगा सकते हैं। उसके बाद अगर हम फिश की बॉडी को देखें तो इसकी बॉडी के ऊपर स्केल्स मौजूद होते हैं और जो स्केल्स हैं उसकी मुख्तलिफ टाइप्स हो सकती हैं। ये जो स्केल्स हैं इनका फंक्शन क्या है? ये बेसिकली इनके जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब अगर हम फिशेस की बात करें तो the gills help in the respiration. Fishes के अंदर ये सलाहियत होती है कि ये जो पानी के अंदर डिसॉल्व ऑक्सीजन है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं रेस्पिरेशन के लिए। इसी तरीके से अगर हम इनके ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो they have close blood circulatory system. उसके अलावा इनका जो स्केलेटन है वो बोनी भी हो सकता है और ये कार्टिलेजिनस भी हो सकता है। जैसा कि हमने ऑस्टिक्थीस की बात की, ऑस्टिक्थीस जो फिशेस हैं इनका जो स्केलेटन है वो बोनी है, जबकि जो कॉन्ड्रिक्थीस हैं इसका जो स्केलेटन है वो बोनी नहीं है, वो कार्टिलेजिनस है। इसी तरीके से ये जो फिशेस हैं ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं, यानी ये अपने बॉडी का जो टेम्परेचर है उसको मेंटेन नहीं रख सकते जिस तरह वार्म ब्लडेड एनिमल्स मेंटेन रख सकते हैं। उसके अलावा फिशेस के अंदर एक स्पेशल ऑर्गन मौजूद होता है जिसको स्विम ब्लैडर कहते हैं। ये स्विम ब्लैडर ऐसा स्ट्रक्चर है जिसकी मदद से ये अपनी बॉयंसी को कंट्रोल करते हैं। इसकी मदद से ये पानी के अंदर ऊपर या नीचे मूव कर सकते हैं। उसके अलावा जो फिशेस हैं ये इस ऑर्गन को और मुख्तलिफ मकासद के लिए भी इस्तेमाल करती हैं। उसके अलावा they may be herbivorous और कार्निवोरस। इसी तरीके से दे मे बी ओविपेरस और विविपेरस। हर्बीवोरस से क्या मुराद है? यानी ये प्लांट मैटर्स के ऊपर फीड कर सकती हैं। इसी तरीके से ये कार्निवोरस हो सकती हैं यानी गोश्तखोर। इसी तरीके से ये एग ले कर सकती हैं या इनके अंदर कुछ स्पीशीज ऐसी हैं जो यंग वंस को ले करती हैं, यानी गिव बर्थ का फिनोमेना इनके अंदर होता है। इसी तरीके से इनके अगर हम सेक्सेस के बात करें तो मेल और फीमेल इनके अंदर सेपरेट होते हैं। इनकी जो फर्टिलाइजेशन है वो इंटरनल भी हो सकती है और एक्सटर्नल भी हो सकती है। इसी तरीके से इनके अंदर जो एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन है जिसके अंदर एमनियन है, कोरियन है, एलेंटॉइस है, ये इनके अंदर मौजूद नहीं होती। इसी वजह से ये एन एमनियन है। अगर हम इनके डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें तो they have well defined digestive system. इसी तरीके से इनका जो नर्वस सिस्टम है वो भी डेवलप होता है। इनके अंदर बाकायदा ब्रेन मौजूद है और टेन पेयर्स ऑफ क्रेनियल नर्व्स हैं। और हमने ये कहा कि इसकी तीन मेजर जो सब क्लासेस हैं, जिसके अंदर साइक्लोस्टोम्स हैं, इसके अंदर ऑस्टिक्थीज हैं और इसके अंदर कॉन्ड्रिक्थीज हैं। जो साइक्लोस्टोम्स हैं ये जालस फिशेस हैं, कॉन्ड्रिक्थीज इनको कार्टिलेजिनस फिशेस कहते हैं और जो ऑस्टिक्थीज हैं ये बोनी फिशेस कहलाती हैं।